हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त असीमानंद और आप देख रही हैं आपका अपना यूट्यूब channel Hamari Bagiya. दोस्तों, आज मैं एक बहुत ही खूबसूरत फूल आपके लिए लेकर के आया हूं और ये जो फूल देख रही हैं ये है juhi. दोस्तों, juhi बहुत ही खूबसूरत फूल होता है और बिल्कुल वाइट कलर में होता है और देखने में ये बिल्कुल स्टार के जैसा होता है। जिस समय इसमें फूल खिलना शुरू होते हैं तो ऐसे में पूरा जो पौधा है वो फूलों से भर जाता है। मोस्टली इसके जो फूल है वो सर्दियों में खिलना शुरू होता है, लेकिन जो ये पौधा है परमानेंट रहता है, हमेशा हरा भरा रहता है। और ऐसा नहीं है कि गर्मियों में इसमें फूल नहीं आते, गर्मियों में भी इसमें फूल आते हैं, लेकिन मुझे जो अपने घर का ये प्लांट है इसमें मोस्टली मुझे सर्दियों में फूल देखने को मिला, या जब सर्दियों की शुरुआत होती है बारिश के सीज़न के बाद, तो ऐसे समय में फूल देखने को मिलता है। दोस्तों, यूँ तो ये स्वभाव से बिल्कुल मोगरे के जैसा ही बेलनुमा पौधा होता है, लेकिन इसको आप झाड़ीनुमा बना सकते हैं। गमले में लगाने के बाद इसको बार-बार अगर आप कटाई छटाई करेंगे तो इस तरह से जैसे मैंने गमले में लगाया है तो काफ़ी अच्छा झाड़ीनुमा बन जाएगा। जैसे आप मोगरा में कटाई छटाई करते हैं तो ठीक इसी में भी वैसे ही आपको कटाई छटाई करने की ज़रूरत पड़ती है। लेकिन दोस्तों, इस फूल में खुशबू मुझे अभी तक कहीं नज़र नहीं आई, जबकि मोगरे में जो है खुशबू रहता है। दोस्तों, चाहे मोगरा हो या juhi, ये दोनों फूल लगभग एक जैसे ही गुच्छों में खिलते हैं, पूरा भर जाता है। लेकिन मोगरा जो है लगभग पूरे साल भर रहता है, गर्मियों में भी खूब खिलते हैं। जबकि juhi के जो फूल हैं वो गर्मियों में थोड़े से कम मुझे नज़र आए और सर्दियों में जो है ज़्यादा नज़र आते हैं। juhi में भी कटाई छटाई आप बिल्कुल जैसे दो पत्ते निकल रहे हैं तो उसी के बीच में से आप कर सकते हैं। और जब भी फूल जो भी सूख जाए उसको आप तुरंत से हटा दें और फिर फूलों का गुच्छा जब पूरा ही सूख जाए तो उस ब्रांच को आप कट कर दें, जिससे कि नीचे से नए-नए ब्रांचेस और निकल सके। दोस्तों, अगर बात करें मिट्टी की तो नॉर्मल मिट्टी आप बनाएं, इसमें आधा जो है मिट्टी और आधा वर्मी कंपोस्ट या गोबर की खाद मिला सकते हैं, या तो आप रेता, वर्मी कंपोस्ट और गोबर की खाद तीनों को बराबर लेकर के लगा सकते हैं।
पौधे को शुरू में आठ इंच के गमले में लगा सकते हैं, फिर दस इंच और फिर उसके छः महीने के बाद बारह इंच। तो इस तरह से एक साल के बाद या डेढ़ साल में पौधा बारह इंच में एक बार आ गया तो काफ़ी अच्छा ऐसे में रहता है। और दोस्तों, मुझे तो जो है इसको बेलनुमा बनाने से ज़्यादा अच्छा लगता है कि झाड़ीनुमा हम बना दें और गमले में ही रहे छोटा, जहाँ तक कि हमारी हाथ की पहुँच हो। क्योंकि अगर हमारी हाथ की पहुँच होती है तो पौधे को साफ़ सफाई रखने में आसानी होती है। सूखे हुए फूलों को हम तोड़ सकते हैं, जो भी पत्ते सूख जाते हैं या जिसमें कीड़े मकोड़ों का अटैक होता है तो उनको हम आसानी से तोड़ सकते हैं। दोस्तों, कुछ दिन पहले इस पौधे की हालत इस तरह से थी और इसमें आप देख रहे होंगे कि बहुत सारे जो पत्ते हैं वो बीच बीच में से सूख रहे हैं, लाल लाल हो रहे हैं। तो सर्दियों में अक्सर इस तरह का हो जाता है, कोई घबराने की ज़रूरत नहीं है कि प्लांट इससे मर जाएगा, बल्कि पहले तो आप इन सब पत्तों को तोड़ दें। और मोस्टली इस तरह से पत्तों का जो सूखना होता है, किनारे से सूखते हैं, अंदर से स्पॉट बन के सूखते हैं, तो पोटेशियम की कमी कई बार हो जाती है तो उससे भी सूखते हैं। तो एक तो आप जितने भी सूखे हुए पत्ते हैं उनको निकाल दें और बराबर जो है इनको कुछ ना कुछ लिक्विड fertilizer देते रहे। अगर आप इनको Flowering सीज़न में लिक्विड fertilizer देते रहेंगे तो इसकी Flowering भी काफ़ी अच्छी होगी। इसके लिए जो है दोस्तों केले के छिलके का लिक्विड fertilizer आप दे सकते हैं। इसके अलावा जो सब्जियों के छिलके हैं उनका लिक्विड fertilizer बना करके आप दे सकते हैं। इस तरह से बस किसी कंटेनर में पानी डाल दीजिए और सब्जियों के छिलकों को डालते जाइए और 15-20 दिन के बाद से उस पानी का यूज़ आप अपने पौधों में कर सकते हैं। और ऐसे ही केले का जो छिलका है उसको भी उसी तरीके से आप पानी में भिगो करके रख दीजिए और उसका भी यूज़ आप 10 दिन के बाद से शुरू कर सकते हैं। जब भी आप इनके पानी को निकालें तो उसमें थोड़ा सा पानी और ऐड कर दें और ऐड करने के बाद तब उस पानी को अपने पौधों में थोड़ा-थोड़ा डालते रहे। इससे पौधे को लगातार एनर्जी मिलती रहेगी और पौधे में आपकी जो Flowering है वो भी अच्छी होगी, पौधे की बढ़वार अच्छी होगी और जो भी पोषक तत्व है वो पौधे को मिलते जाएंगे। इसके अलावा दोस्तों सरसों की खली में बहुत अच्छे माइक्रो न्यूट्रिएंट होते हैं, तो सरसों की खली का भी लिक्विड fertilizer बीच-बीच में आप इसको देते रहे। और बेटर ये है कि तीनों तरह के जो लिक्विड fertilizer है बदल बदल करके कुछ दिन बाद बाद आप इनको देते रहें। चाहे तो दोस्तों सर्दियों के सीज़न में आप महीने में एक बार जो डीएपी है वो दे सकते हैं, एक चम्मच इस पौधे के चारों ओर, लगभग इतना बड़ा पौधा हो तब, और इससे छोटा पौधा हो तो आधा चम्मच लेकर के आप चारों ओर दे सकते हैं। इसके अलावा एनपीके आप दे सकते हैं। अगर पहले महीने आपने डीएपी डाला तो अगले महीने आप एनपीके ले सकते हैं और उसका भी एक चम्मच इसके चारों ओर से गमले के बिल्कुल किनारे किनारे से दे सकते हैं। एनपीके में जीरो बत्तीस बावन अगर आप डालते हैं तो फ्लावरिंग के लिए ये काफ़ी अच्छा रहेगा। लेकिन दोस्तों, जिस समय फ्लावरिंग सीज़न ना हो तो ऐसे में बार-बार खाद वगैरह डालने की आपको ज़रूरत नहीं है। एनपीके, डीएपी वगैरह इस तरह के खाद को ज़्यादा ना डाले ही तो ही अच्छा है। सर्दियों में दो चार बार चाहे तो आप डाल दीजिए, बगैर जो गर्मी होती है, बरसात का सीज़न होता है, तो ऐसे में नॉर्मल जो घरेलू इस तरह के लिक्विड fertilizer है या पत्तों की खाद है या और भी किचन वेस्ट के जो भी आप खाद बना सकते हैं, मिट्टी में दबा करके कई लोग बना देते हैं, तो उस तरह के खाद का यूज़ कर सकते हैं। कीड़े मकोड़ों से बचाने के लिए 10 दिन में या तो एक बार नीम के ऑयल का स्प्रे कर दीजिए, या तो हर 20 से 25 दिन में एक बार इमिडाक्लोप्रिड नाम के जो रासायनिक दवाई है या स्प्रे है तो उसका तीन एम एल एक लीटर पानी में घोल करके उसका स्प्रे अपने सभी पौधों पर कर दीजिए। उम्मीद है दोस्तों juhi का जो ये फूल है काफ़ी अच्छा लगा होगा और अब आप भी इस परमानेंट बेल को या इस झाड़ी को अपने घर में ज़रूर लगाएंगे। आज के वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। तब तक देखते रहिए Hamari Bagiya. नमस्कार।